हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे आईपीसी की धारा 202 और 203 के बारे में। यदि आप हमारी पिछली धाराओं के वीडियो देखना चाहते हैं आईपीसी से रिलेटेड, तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां पर उसका लिंक आपको मिल जाएगा। आईपीसी की धारा 202 क्या कहती है, इसके बारे में हम बात करते हैं। आईपीसी की धारा 200 कहती है, 202 कहती है, इतला देने के लिए आबद्ध व्यक्ति द्वारा अपराध की इतला देने का सआशय लोप करना। अब ये तो कठिन लैंग्वेज हो गई, तो इसको हम सरल लैंग्वेज में कर लेते हैं कि यानी कि कोई व्यक्ति ऐसा है जिसको सूचना देने का दायित्व था, इंफॉर्मेशन देने का दायित्व था, और उसने इंफॉर्मेशन नहीं दी और उसका सआशय लोप किया। सआशय लोप करना यानी कि आशय के साथ उस सूचना को नहीं बताना, इसको कहेंगे सआशय लोप करना। पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। जो कोई यह जानते हुए या यह विश्वास करने का कारण रखते हुए कि कोई अपराध किया गया है, उस अपराध के बारे में कोई इतला जिसे देने के लिए वह वैध रूप से आबद्ध था, देने का सआशय लोप करेगा, वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि छह माह तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा, या जुर्माने से दंडित किया जाएगा, या उसको दोनों से ही दंडित किया जा सकेगा। यानी कि कोई व्यक्ति अपराध के बारे में सूचना देने का लोप करता है, यानी कि सूचना देने का उसका दायित्व था और वह उस अपने दायित्व का पालन नहीं करता है, तो वह छह माह तक के कारावास से, दोनों में से किसी भी भांति का कारावास, यानी कि सश्रम कारावास भी हो सकता है और साधारण कारावास भी हो सकता है, दोनों में से किसी भी भांति का कारावास जो छह माह तक का हो सकेगा, यानी कि छह माह से ज्यादा का नहीं होगा, छह माह से कम का ही होगा, और जुर्माने से या दोनों से उसको दंडित किया जाएगा। तो इसके बारे में हमने पढ़ा। इसके आवश्यक तत्व कौन-कौन से हैं? इसके आवश्यक तत्व हैं कि अभियुक्त को यह ज्ञान था कि कोई अपराध किया गया है। एक और पॉइंट क्या, अभियुक्त ने जानबूझकर ऐसे अपराध की सूचना देने में लोप किया है, यानी कि नहीं बताया है कि वहां पे कोई घटना दुर्घटना हुई है, कोई अपराध हुआ है, ऐसा नहीं बताया उसने। अभियुक्त ऐसी सूचना देने के लिए विधितया बाध्य था, यानी कि उसका ये दायित्व था कि वह अपराध की सूचना दे, लेकिन उसने सूचना नहीं दी।
इस संबंध में हम एक उदाहरण ले लेते हैं। उदाहरण में क्या होता है कि एक अभियुक्त है, अभियुक्त की साली की मृत्यु हो जाती है और अभियुक्त की जो साली है उसकी जो मृत्यु होती है वो अप्राकृतिक होती है। अप्राकृतिक यानी प्राकृतिक रूप से नहीं होती है। अप्राकृतिक यानी कि उसके ससुराल वालों द्वारा या उसके किसी व्यक्ति द्वारा उसको जला दिया जाता है या कोई भी कारण, या वो अप्राकृतिक मृत्यु उसकी होती है, इस प्रकार से हम उसको समझें। और इस मृत्यु का ज्ञान जो है वो अभियुक्त को था, लेकिन क्या हुआ कि उसने जो है पुलिस को कोई सूचना इस प्रकार की नहीं दी कि उसकी साली की मृत्यु हो गई है और उसकी अप्राकृतिक मृत्यु हुई है, बल्कि ये कहा गया कि पुलिस को सूचना देने की कोई आवश्यकता नहीं है, मृतक का जो है दाह संस्कार पुलिस को इतला दिए बगैर ही कर दिया गया। तो यहां पर यह धारण किया गया कि अभियुक्त ने जो है आईपीसी की धारा 202 के अंतर्गत अपराध किया है। अब हम बात करते हैं आईपीसी की धारा 203 के बारे में। आईपीसी की धारा 203 क्या कहती है? ये कहती है किए गए अपराध के विषय में मिथ्या इतला देना। मिथ्या इतला देना का मतलब होता है झूठी खबर देना, यानी कि जो बात ही नहीं है उस बात को बना करके झूठी खबर देना अपराध के बारे में। जो कोई यह जानते हुए या यह विश्वास रखने का कारण रखते हुए कि कोई अपराध किया गया है, उस अपराध के बारे में कोई ऐसी इतला देगा जिसके मिथ्या होने का उसे ज्ञान था या उसे पूरा इस बात का विश्वास था कि वह जो कुछ कह रहा है वह सत्य नहीं है, तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि दो वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा या जुर्माने से दंडित किया जा सकेगा या दोनों से उसको दंडित किया जा सकेगा। यानी कि जुर्माना भी लग सकता है और सजा भी उसको हो सकती है, लेकिन वो दो साल तक की हो सकेगी, ज्यादा की उसको नहीं हो सकेगी। तो इस प्रकार से हमने पढ़ा आईपीसी की धारा 202 और 203 के बारे में। यदि आप आईपीसी से रिलेटेड समस्त धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी आईपीसी का अध्ययन करना चाहते हैं, तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करने पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा और यहां पर जाकर के आप पूरी की पूरी आईपीसी का अध्ययन कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।